आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की फोटो कीचो उसे Crop करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ डाउनलोड नाओ देखो दोस्तों Question में क्या है? कि 1 meter long sonometer wire is stretched with a force of 4 kg weight एक meter long sonometer wire है और इस पर tension कितना लग रहा है? 4 kg weight का मतलब 4 G का लग रहा है अब क्या another wire of same material and diameter इसका mu अगर mu है तो दूसरी wire का भी mu है मास पर unit length same material, same diameter is arranged along a side the second wire is stretched with a force of 16 kg weight इसकी उपर tension कितना लग रहा है? 16 kg weight मतलब 16 gram का tension लग रहा है if the length of the second wire is in its second harmonic is the same as fifth harmonic of the first wire then the length of the second wire is देखो इसकी length मान लेते है L होगी तो हमें क्या बोला है? if the length of the second wire in its second harmonic इसका हमारा second harmonic harmonic is same as the fifth harmonic of the first wire ठीके? अब देखो यह हमारा sonometer wire है मतलब दोनों साइड में fixed होगा ठीके? तो अगर दोनों साइड में fixed होगा तो इसका देखो इसमें कैसे harmonics बनते हैं? इसमें first यह बनेगा second क्या बनेगा? यह बनेगा third क्या बनेगा? यह बनेगा बराबर number of loops बढ़ते जाएंगे इस case में क्या होगा? हमारा L कितना होगा? L lambda by 2 होगा मतलब lambda 2 L होगा बराबर इस case में क्या होगा? इस case में L lambda के बराबर होगा इस case में L 3 lambda by 2 के बराबर होगा बराबर कितने के बराबर होगा ये लैम्डा और ये प्लस लैम्डा बाइ 2 तो लैम्डा प्लस लैम्डा बाइ 2 किता होगा हमारा 3 लैम्डा बाइ 2 तो हमारा लैम्डा किसके बराबर होगा है 2L बाइ 3 के और फ्रीक्वेंसी को हम क्या लिख सकते है V by L, V by lambda तो मतलब इसकी frequency हो गई V by 2L, इसकी frequency हो गई V by L इसकी frequency हो गई V by 2L by 3 ठीके, मतलब यह कित्ते से बढ़ रहा है यह कित्ते से बढ़ रहा है यह हो गया हमारा V by 2L यह हो गया 2V by 2L यह हो गया 3V by 2L मतलब यह सारे integral multiples इसके बनते जा रहे है ये इसका हो गया इसका first harmonic ये second harmonic ठीक है तो ऐसा हमारा fifth harmonic क्या बनेगा इसका हमारा fifth harmonic बनेगा 6V by 2L ठीक है जहाँ पर L इसकी length है और वो कित्ती दे रखी है 1 meter तो इसकी length कित्ती बन गई 6V by 2 मतलब 3V ठीक है अब जो दूसरा वाला wire है इसका second harmonic अब ये भी same ही ये बनाएगा notes बनाएगा mode बनेगा तो इसका जो second harmonic होगा ठीक है ये क्या होगा ये होगा तो इसकी frequency कित्ती होगई 3V by 2L L इसकी length मान लेते है अब ये दोनों क्या हमें दे रखा है कि same है तो हम क्या बूल सकते हैं कि 3V by 2L किसके बराबर है 3V के बराबर है ठीक है तो मतलब हमारा 2L 1 के बराबर है मतलब length कितनी है इसकी half meters है ठीक है Classics to 12 से लेके Meet IIT Jee Means और Advanced के लेवल तक 10 million से जादा students का भरोसा आज ही डाउनलोड करें डाउटनेटा या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 84444 पर